हर पंथ के लोग हमसे जुड़े हुए हैं और उनमें कोई दोष नहीं है। और अभी जहां हम कथा करके आए वहां मुसलमान ने तो फूल वर्षा करके हमारा स्वागत भी किया और hindu rashtra का भी स्वागत किया।
लेकिन तो यही तो परेशानी है आपसे कई लोगों को, आप क्रिश्चियन को hindu बना देते हैं, <laughs> मुसलमान को hindu बना देते हैं।
हम किसी को भी धर्म वापसी नहीं करवाते, हम सिर्फ उनको अपने पूर्वज याद करवाते हैं और hindu को hindu बताते हैं। किसी की धर्म, हम धर्म वापसी पर भरोसा नहीं करते हैं, कन्वर्जन पर हम भरोसा नहीं करते हैं, हम तो घर वापसी। अब भाई राम जी के शरण में विभीषण आया तो राम जी भगा देंगे क्या? भगाया क्या? आए तो राम जी ने गले, वो भी तो शत्रु का भाई था विभीषण, उन्होंने भी गले लगाया और हम भी प्यारे यही करते हैं, क्या गुनाह करते हैं।
शेख मुबारक बॉलीवुड बॉयकॉट के विषय पर, बुलडोजर पर, वो इस तरह के विवादित बयानों से वो कहते हैं मैं सहमत नहीं हूं।
उनके सहमत होने या ना होने से हमें कोई फर्क नहीं पड़ता।
मित्र हैं आपके पर।
मित्रता तो मोहब्बत तो मोहब्बत होती है, मोहब्बत रंग और धर्म और पंथ नहीं देखती। मोहब्बत तो चांद से भी हो जाती है जो कभी मिलने लायक नहीं होता है।
आपने एक बयान दिया, तुम अभी भी नहीं जागे तो तुम्हें भागना पड़ेगा, इसलिए निवेदन है कि सभी hindu एक हो जाओ और पत्थर फेंकने वालों के घर बुलडोजर चलवाओ।
बुलडोजर चलवाओ।
क्यों
अगर कोई पत्थर फेंके तो क्या करें? स्वागत करें। हमने सिर्फ विनम्रतापूर्वक कहा आत्मरक्षा। हमारा यह बयान पूर्णतया अहिंसात्मक है, इसमें हिंसा को किंचित अहिंसात्मक है, इसमें हिंसा को किंचित मात्र भी जगह नहीं है।
बुलडोजर चलवाना अहिंसात्मक है?
हमने ये नहीं कहा है कि किसी का घर मिटाओ, हमने ये कहा है कि ना तुम पत्थर चलाओ ना हमसे बुलडोजर चलवाओ।
आज एक दौर है, आप कई लड़कियों की शादी कराते हैं जो कि बहुत नेक काम है, इसमें कोई इस, इसकी तारीफ भी मैं करना चाहता हूँ। आप कई बच्चियों की शादी कराते हैं, गरीब लड़कियों की शादी कराते हैं, लेकिन कभी आपको अपनी बहन की शादी के लिए दूसरों की मदद मांगनी पड़ी थी?
बहुत हमारे जीवन में, हाँ उन्होंने की, बहुत लोगों ने उस वक्त हमारी मदद की, उसमें शेख मुबारक एक ने बहुत अच्छी भूमिका निभाई।
तब शेख मुबारक ने आपकी मदद करी थी।
देखो हम आप सबको बताएं, यहाँ जो बैठे हैं, जो टीवी पर आर पार पर देखेंगे, हमने अपने जीवन काल में बहुत झंझट देखो। आपकी महंगी गाड़ी चलाने वाला अक्सर रिक्शे से घर जाता है, करोड़ों अरबों का बंगला बनाने वाला अक्सर बिना छत के सोता है, दुनिया को हंसाने वाला अक्सर अकेले में रोता है। ये व्यवस्था है इस प्रकृति की। हमने अपने जीवन में बहुत अभाव देखे, बहुत आंसू बहाए, बहुत संघर्ष, आज भी संघर्ष। लोगों को लगता है लोग तारीफ करते रहे जिंदगी भर उस दीवार पर टंगी चित्र की, लेकिन उस जो चित्र जिस कील पर टंगा रहा उसका संघर्ष किसी ने नहीं देखा।
आज लोगों को चुभ रहे होंगे हम, आज लोगों को लग रहा होगा कि ये बंठन करके टीवी पर आकर प्रवचन ठोक रहा है, लेकिन उसके पीछे हमने कितने संघर्ष झेले और कितने झेल नहीं रहे। सनातन हमारे बाप की बाप होती है और हम सनातन अपने लिए नहीं कर रहे, सनातन से हमारा कोई निजी हित नहीं है। कन्या विवाह 125-50 करवाने के लिए कर्जा उठा उठा करके हम बेटियों का विवाह कर रहे हैं, उससे हमारा कोई निजी स्वार्थ नहीं है। चार साल से निःशुल्क भंडारा चलवा रहे हैं, इससे हमारा कोई निजी हित नहीं हो रहा है, ना आश्रम का हित हो रहा है, और हमारा तो आश्रम भी नहीं बन पा रहा है। और आगामी समय में आने वाली कथाओं की दक्षिणा से कैंसर हॉस्पिटल बनवा रहे हैं, वो भी मंत्र चिकित्सा करने वाली एक परंपरा का एक साधक, उससे भी हमारा कोई हित नहीं है।
लेकिन
हमारा सिर्फ संकल्प मानवता और प्रत्येक व्यक्ति को राम से जोड़ने का है।
लेकिन आपने बोला अब तो अब तो मुख्यमंत्री आते हैं, पूर्व मुख्यमंत्री आते हैं, congress आती है, bjp आती है, तो अब एक इमेज आती है कि अब तो बाबा सर्वे सर्वा हो गए हैं, अब इनके आगे कौन?
दयालु, हम आपको बहुत विनम्रतापूर्वक कहें, हम प्रभाव में पड़ने वालों में से नहीं। हमारे ऊपर पहले ही एक का प्रभाव पड़ चुका है, वो बजरंगबली का है। बाकी हम प्रभाव में बहुत ज़्यादा, प्रभाव के लोगों से बहुत ज़्यादा अपेक्षा नहीं रखते हैं और प्रभाव के लोगों से बहुत ज़्यादा हम मतलब भी नहीं रखते हैं। कोई आए तो स्वागत है, सब आते हैं।
आपने एक बात बोली कि अक्सर लोगों को हंसाने वाला <clears throat> अकेला बैठ के रोता है। मैं आपसे जानना चाहता हूं कि अकेले बैठ के आप क्या सोचते हैं जब रात को समय हो जाता है, जब आप अकेले होते हैं?
सनातन। एक तो ऐसा कोई 24 घंटे में हमारे तीन या चार घंटे हैं निजी, चाहे हम सो लें, चाहे हम जो कर लें, क्योंकि वहाँ हजारों लोग आते हैं, हमें लगने लगता कि अगर हम सोते रहेंगे तो बेचारे इन पर क्या बीतेगी।
जी,
अपेक्षाएं लेकर के लोग आते हैं, तो हमारे अकेले और एकांत में सिर्फ दो तीन चार घंटे जो होते हैं, चार घंटे, सनातन, लोगों का हित कैसे हो जाए।
तो अकेले क्या सोचते हैं बाबा? congress पार्टी के एक बड़े नेता हैं, पूर्व विदेश मंत्री हैं, सलमान खुर्शीद साहब, वो कहते हैं कि राम राज्य इज इक्वल टू निजाम मुस्तफ़ा, ये दोनों समान है, इसमें कोई फर्क नहीं है।
एक अरब अंठानवे करोड़ छप्पन लाख अंठावन हजार एक सौ दस साल पुराना धर्म है। इस प्राचीन, इससे भी ज्यादा प्राचीन है। ये तो एक हमने लगभग लगभग बताया है। अब कोई अपने आप से तौलता है, ये उसकी बेचारे की मजबूरी है। राम राज्य की अगर वो कल्पना कोई आपने नाम लिया है, पवित्र मुंह से हम वो लेना नहीं चाहेंगे।
जी जी।
तो अगर कोई राम राज्य को अपने उससे तौल रहा है, वो बेचारे की मजबूरी है, और तौलना भी चाहिए। बड़ों के सहारे से ही छोटे लोग अपनी इज्जत बचाते।
वो कहते हैं आप अंधविश्वास को बढ़ावा देते हैं, आप लोगों को अपने ऑरा में उलझा देते हैं और फिर उनका धर्म परिवर्तन करा देते हैं।
पहली बात तो हम धर्म परिवर्तन नहीं कराते, दूसरी बात हम कोई अंधविश्वास नहीं फैलाते हैं। इस देश में चादर चढ़ाना श्रद्धा है, इस देश में कैंडल जलाना श्रद्धा है, इस देश में वो हलीउल्लाह कह के एक व्यक्ति को पकड़कर 25 व्यक्ति में करंट लग जाना श्रद्धा है, लेकिन हनुमान चालीसा का उपाय बताना अंधविश्वास हो गया है। अद्भुत देश है ये ये मुंह लोग लाते कहां से? अद्भुत विचारधारा है लोगों की। हमने कभी ये नहीं कहा कि हम ईश्वर हैं, हमने कभी ये नहीं कहा कि हम चमत्कारी हैं। हम आज कहते हैं हमारे पास कुछ भी नहीं, हनुमान जी के पास सब कुछ, लेकिन इतना कहते हैं कि अगर आप कहते हो कि कुछ होता नहीं है तो गीला करके भेजेंगे। अगर कोई कहता है कि भगवान नहीं होते, ईश्वर की दिव्य शक्तियां नहीं होती हैं, हमने अनुभव किया है, चले आइए कभी bageshwar dham, welcome to you.
आरोप फिर लगता है दूसरी तरफ से कि अंधविश्वास को बढ़ावा देना है ये।
अंधविश्वास और विश्वास में एक बारीक लाइन,
बताइए, समझाइए जरा।
इस बारीक लाइन देखो, आप हनुमान जी को मानते हैं?
बिल्कुल मानते हैं,
क्या आप सनातनी हैं?
बिल्कुल
क्या आप दीपक जलाते हैं?
बिल्कुल जलाते हैं।
ये भी अंधविश्वास है।
तो आप कह रहे दीपक जलाना भी अंधविश्वास।
अगर हनुमान चालीसा पढ़ना अंधविश्वास किसी को लग रहा, हनुमान जी की अष्ट सिद्धियों का प्रचार करना अगर अंधविश्वास किसी को लग रहा, तो उसमें अमीश देवगन जी भी अंधविश्वासी हैं, क्योंकि वो भी हनुमान चालीसा पढ़ते हैं और दीपक जलाते हैं।
लेकिन अब आपको तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के चैलेंज दिए जा रहे हैं। पहले एक तीस लाख वाला चैलेंज था, अब एक करोड़ वाला चैलेंज हो रहा है। जैसे जैसे आपकी पॉपुलैरिटी बढ़ रही है, चैलेंज का प्राइस भी बढ़ता जा रहा है।
हाथी चले बाजार, ये चलता रहता है। हम कोई फरमाइशी प्रोग्राम है कि किसी ने फरमाइश की हो हम गाना बजा दें?
आपकी तरफ से ऐसी भावना चली जाती है कि आप बीमारों का इलाज कर देते हैं, तो फिर दूसरी तरफ से कहा जाता है कि अस्पताल बंद कर दीजिए, dhirendra shastri के पास ही चलिए सब लोग।
<laughs> ठीक उल्टी बातें लोग बोलते हैं। हनुमान चालीसा में नासे रोग हरे सब। अब हमारा इस चौपाई पर भरोसा है और किसी का है, और ये चौपाई अगर चमत्कार कर देती है, इसमें दोषी हम क्यों? तुलसीदास जी के ऊपर आरोप लगाइए। हमारे भगवान हनुमान जी भी बूटी पर भरोसा करते, लाय सजीवन लखन जी आए, भरोसा करते।
अगर ओवैसी जी आपके पास आए अर्जी लगवाने के लिए तो लगा देंगे, आना चाहिए, लगा देंगे।
आना चाहिए उनको, आना चाहिए, सद्बुद्धि सबको होनी चाहिए। हम तो कहते हैं कि आप खबर भेजो, जिन जिन को आना हो सबका स्वागत।
अच्छा, किस किस का आपने पर्चा, मतलब नेताओं में राहुल गांधी जी का पर्चा खोला कभी आपने?
किसी का पर्चा जो आता है उसकी अर्जी लगती है, हमारी कोई निजी आस्था से पर्चा नहीं बनता है, उनकी प्रेरणा से पर्चा बनता
तो ये पर्चे की कहानी क्या है?
कुछ भी नहीं, ये आदि कवि महर्षि वाल्मीकि जी के समय से चल रही परंपरा, लोगों ने अब जाना है। कभी अगर आज हमारे दादा गुरु जी होते तो लोग शायद ये प्रश्न भी नहीं कर पाते, क्योंकि उस जमाने में मीडिया नहीं थी। हमारे दादा गुरु तो अब समझो हमारे बाप के बाप हैं, तो वो हम, हम जब इतने खतरनाक हैं तो वो कितने नहीं होंगे।
लेकिन अब यहां पर कई लोग हैं जो अपने पर्चे खुलवाना चाहते हैं, स्टू-, जो, जो स्टूडियो के उस पार हैं, यानी कैमरा के थ्रू आपको देख रहे हैं, वो अपने पर्चा खुलवाना चाहते हैं, तो क्या कहना चाहते हैं?
बिल्कुल आना चाहिए, बिल्कुल खुलवाना चाहिए। यही कहना चाहेंगे, bageshwar dham प्रेम पूर्वक आओ। पर्चा तो एक बहाना है, असलियत में सबको हनुमान जी का बना।
सवा, सवाल, सवाल कोई पूछना चाहता है तो, अ, पूछे। जी जी जी
बाबा जी, मैं फरीदाबाद से रोहितास ताहिर। मेरा एक सवाल है, आप अभी अभी कह रहे थे कि जब आप एकांत में होते हैं तो ये सोचते हैं कि सबका भला कैसा हो। आप स्वयं बागेश्वर सरकार हैं, आप
dhirendra Krishna, I am not bageshwar dham sarkar, लोग जानते हैं,
हाँ, तो आप तो कुछ भी कर सकते हैं।
बिल्कुल नहीं कर सकते, प्रार्थना कर सकते,
कि आपने जो बात रखी धर्म निरपेक्ष के बारे में कि सिर्फ hindu, तो धर्म तो जो है मेरे ख्याल से hindu, muslim, सिख, ईसाई, उससे भी बड़ा शब्द है, उसको हम एक उस एक ही सूत्र में तो नहीं बांध के रख सकते।
मजहब में नहीं बांट सकते। पहली बात तो आपने हमारे, हमको बहुत कम सुना है, आप हमको बहुत सुनिएगा। hindu का मतलब कोई एक विशेष संप्रदाय नहीं, hindu का मतलब हिंसा को दमन करने पर जो भरोसा रखता है वो hindu है।
जी। चलिए अब, अ, एक, एक सवाल, अ, जवाब का एक और।
जो हिंसा के खिलाफ वो hindu, हिंसा जिसे पसंद ना हो वो hindu.
स्वामी जी, समाजवादी पार्टी के एक बड़े नेता हैं जो रामचरितमानस को लेकर भी क्या कुछ कह रहे हैं, हमने सुना है, और वो आपके बारे में कहते हैं, वो कहते हैं मैं ऐसे ढोंगी पाखंडियों के पास जाना पसंद नहीं करता। अभी कुछ धर्माचार्यों के ढोंग और पाखंड सामने आए हैं, एक एक, अ, एक से एक बड़े हत्यारे बैठे हैं, और वो ये भी कहते हैं कि आपको तुरंत गिरफ्तार कर लेना चाहिए।
अगर हमने इस देश में कानून है, इस देश में संविधान है, इस देश में नीति है, अगर हमने कोई गुनाह किया है तो गिरफ्तार कर लेना चाहिए, देर ना करें। लेकिन राजनेताओं की बातों पर हमारा कोई कमेंट्स नहीं रहता है, क्योंकि सिर्फ उनके कमेंट्स राजनीतिक रोटियों तक सीमित रहते हैं। इसलिए दो कौड़ी की राजनीति में हम करोड़ों के अध्यात्म को नहीं बहाएं।
अगला सवाल मेरा यह है कि क्योंकि देश में राजनीति की बात होती है और आपने 2024 का जिक्र किया था कि अब हम 2024 की तैयारी कर रहे हैं, क्या तैयारी कर रहे हैं 2024 की?
hindu rashtra की
पर 2024 में चुनाव भी है।
चुनाव से हमारा कोई लेना देना नहीं है, इधर तो नित्य चुनाव है,
अच्छा, एक बात बताइए, बागेश्वर, bageshwar dham में आप रहते हैं dhirendra shastri, आपको डर लगता है?
किसी के बाप से नहीं।
तो कभी डर नहीं लगता कि देखिए अब अब आपका
डरें किसके बाप से? हमने ना तो किसी के बाप के बैल छोड़े हैं, ना किसी के मकान पर कब्जा किया, ना हमने जमीनें छोड़ाई, ना किसी से दान लिया, तो किसके बाप से डरें? हम बांटने बैठे हैं तो सिर्फ हनुमान जी से डरते हैं, पाप से डरते हैं। हमारे द्वारा कोई ऐसा कृत्य ना हो जाए जिससे धर्म को नीचे देखना पड़े, इससे डर लगता है।
लेकिन एक विषय है जो कि बहुत महत्वपूर्ण है और ये विषय मेरे दिल के भी बड़ा करीब है और मैं इस पर सवाल आपसे पूछना चाहता हूं। रामचरितमानस को लेकर बहुत सारी बयानबाजी हुई, किसी ने उसको नफरत वाला ग्रंथ कहा, जिसने आपको भी जेल भेजने की बात कही उसने भी उसको नफरत वाला ग्रंथ कहा। मैं स्वामी प्रसाद मौर्य की बात कर रहा हूं, और एक बिहार के मंत्री उन्होंने भी कहा, और किसी ने इसको महिला विरोधी, किसी ने इसको दलित विरोधी कहा।
इस इस देश में ऐसे लोगों की बात करना ही पाप है।
क्या कहते हैं आप?
राम के देश में राम के विरोधी की बात करना सीधी सी बात है कि उसको बार-बार प्रोड्यूस करना है और बार-बार उसको आगे अप्रोच करना है। ऐसे व्यक्ति के बारे में ना तो सोचना चाहिए ना बात करनी चाहिए। हरिहर निंदा सुने जो काना, हो ही पाप गौ घात समाना। माता पिता भगवान शिव भगवान विष्णु की निंदा करने वाले व्यक्ति को सुनना और उसको देखना गो हत्या बराबर पाप है।
आपने दावा किया था कि आपके खिलाफ विदेश से प्लानिंग हो रही है और आपके विरोधी विरोधियों की संख्या देश के उस पार बढ़ती जा रही है। आप पाकिस्तानियों की भी हिट लिस्ट पे हैं। क्या आपको लगता है कि आपकी सुरक्षा अब होनी चाहिए?
साधु संत के तुम रखवारे, असुर निकंदन राम। वैसे तो उन्होंने हमें सिक्योरिटी दे रखी है श्री हनुमान जी ने, लेकिन लौकिक व्यवहार में अगर किसी को गर्राट है तो उसके लिए अगर कोई व्यवस्था हो और है तो कोई दोष नहीं है या कोई बुराई नहीं। सबको डर, देखो इस देश में कल तक हम कथा कर रहे थे, दरबार लगा रहे थे, कभी बात नहीं उठी। जब से पुरजोर तरीके से कन्वर्जन को रोका तब से लोगों को जलन हुई, तब से नए नए प्लांटेड सड़ पूरी प्लांटेड लोगों का आना, प्लांटेड दरबार में चिल्लाना।
एक लॉबी आपके खिलाफ है
अभी कुछ दिन पहले एक प्लांटेड व्यक्ति का पोल खोला दरबार में ही, वो बीच दरबार में चिल्ला पड़ा। धाम पे भी प्लांटेड लोग आना, फिर ये छोटा सा एक छोटा सा विवाद बहुत बड़ा बना देना। ये सिर्फ और सिर्फ bageshwar dham के जो आ, सेवक हैं उनको गिराने का एक बहुत बड़ा षड्यंत्र चल रहा, क्योंकि जो करोड़ों रुपए धर्म परिवर्तन कराने में खर्च कर सकते हैं तो वो धीरेन्द्र कृष्ण के ऊपर क्यों नहीं कर सकते?
जी,
सच्चाई ये है, क्योंकि उन्हें डर है कि उनके मिशन को फैल हम कर रहे हैं।
मैं एक सवाल पूछता हूं, आप ईसाइयों के खिलाफ हैं, मुसलमानों के खिलाफ हैं, तो सारे सारी सब सारी घर वापसी तो वहीं से हो रही है।
बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। फिर वही बात, धर्म परिवर्तन वो कराएं, हम तो घर वापसी करवा रहे हैं।
चलिए अगला राउंड और ये आखिरी राउंड भी है, और इस राउंड में मैं आपको कुछ तस्वीरें दिखाऊंगा और आपकी प्रतिक्रिया उस पर लूंगा।
वाह,
इस राउंड की शुरुआत करते हैं और पहली तो तस्वीर आ रही है, आपका वाकई दिल खुश हो जाएगा और आप अपनी गद्दी से भी खड़े हो जाएंगे। जो तस्वीर मैं दिखाने जा रहा हूं, वाकई मैं कह रहा हूं जी, ये तस्वीर आप देख सकते हैं स्क्रीन के पीछे,
अगर ऐसी कोई बात है तो हम खड़े भी हो जाएंगे। वाह वाह, जय हो गुरुदेव, पूज्य गुरुदेव भगवान है ये हमारे, उन्हीं की कृपा है।
जगत गुरु रामभद्राचार्य जी।
जय हो गुरुदेव भगवान की। हाँ,
तो क्या कहना चाहते हैं आप गुरु जी के बारे में अपने?
बस जो पूछते थे आज तक की चमत्कार क्या है, ये है। जिनके नेत्र नहीं है, अनेकों ग्रंथों की जिन्होंने रचना की हो, अनेक भाषाओं का जिनको ज्ञान हो, राम मंदिर का मुद्दा जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट में जाकर के रखा हो और साक्ष्य प्रस्तुत किए हों, और साक्ष्य प्रस्तुतिकरण से जिसने, जिन महापुरुष ने जज को भी चौंका दिया हो, इस देश में इससे बड़ा चमत्कार और क्या हो सकता।
तो आप कह रहे हैं ये है चमत्कार
ये भारत के जो लोग हमसे अब तक पूछते थे कि चमत्कार क्या है, उनको हमारे पास आने के पहले हमारे गुरुजी के बारे में समझ लेना चाहिए।
जी।
पूज्य जगत गुरु भगवान तुलसी पीठ वाले।
अगली तस्वीर जो है देखते हैं कौन सी आ रही है, मुझे भी नहीं पता है। राहुल गांधी जी की है। क्या कहना चाहते हैं?
नो कमेंट्स।
No comment.
राजनेता और राजनीति पर हमारा कोई कमेंट।
पर यह भी काफी आजकल धर्म के बारे में बात कर रहे हैं।
स्वागत
अगली तस्वीर देख लेते हैं किसकी आ रही है। नरेंद्र मोदी और योगी आदित्यनाथ, एक देश के प्रधानमंत्री हैं, एक उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं।
राजपीठ के देश की प्रमुख सत्ता पर जो बैठे हैं और राष्ट्रहित जो कर रहे हैं, उन सबको बागेश्वर पीठ से साधुवाद।
अगली तो कुछ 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 कहना, आप, आप प्रधानमंत्री मोदी जैसा काम कर रहे हैं, उस पर आप कुछ प्रतिक्रिया करना चाहते हैं? योगी आदित्यनाथ कुछ काम कर रहे हैं।
किसी पर क्या कहेंगे, जो कर रहे हैं सब हमारे लिए तो सब, सब जो भी कर रहे हैं सब बढ़िया है।
नमस्कार व्यूअर्स, आज मेरे साथ एक बेहद खास मेहमान होंगे। इनकी उम्र भले ही केवल 27 साल है, लेकिन इनके बोल पूरे देश में चर्चा और विवाद दोनों का विषय बने हुए हैं। ये खुद को कट्टर सनातनी hindu rashtra का पक्षधर और घर वापसी के सबसे बड़े प्रायोजक बताते हैं। जोरदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए bageshwar dham के प्रमुख dhirendra shastri महाराज का। अभिनंदन है आपका।
अभिनंदन है आपका। शास्त्री जी, आपका अभिनंदन है। पहले तो स्वागत है आपका News18 के इस मंच में।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद, और आर पार के इस <clears throat> कार्यक्रम को भी बागेश्वर पीठ की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत आभार आपका। लेकिन आपकी जबरदस्त फैन, फैन फॉलोइंग है। मैं युवाओं के हिसाब से अगर पूछूं तो जबरदस्त फैन फॉलोइंग है, आपका बड़ा क्रेज है। इतना क्रेज तो बॉलीवुड एक्टर्स का भी नहीं होता। लेकिन आज मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं कि आपकी इस फैन फॉलोइंग का बड़ा राज क्या है? आप जादूगर हैं, चमत्कार दिखाने वाले हैं, आखिर dhirendra shastri है कौन?
पहली बात तो हमारी कोई फैन फॉलोइंग नहीं है, हमारा तो पूरा परिवार है। फैन फॉलोइंग तो, फैन फॉलोइंग तो उनकी होती है जो सेलिब्रिटी होते हैं। I am not celebrity, I am not actor, I am not film actor. हम तो केवल एक साधारण मानव सनातन का झंडा लेकर चलने वाले एक साधक हैं। हमारी कोई, कोई फैन फॉलोइंग नहीं, हमारा परिवार है, हमें गर्व है कि इतना बड़ा परिवार है।
लेकिन अगर आपका मैं परिचय पूछूं कि dhirendra shastri कौन है, चमत्कारी हैं, अवतारी हैं, कौन है?
dhirendra shastri एक साधारण इंसान है, जैसे आप हैं वैसे हम हैं, बस हनुमान जी के एक साधारण से सेवक हैं। उसका परिणाम है ये कि जो धर्म विरोधी हैं उनके मुंह पर तमाचा लग रहा है।
तो आपके पास ऐसा क्या गुण है? मैं इस सवाल को ऐसे पूछता हूं कि आपके पास ऐसा क्या गुण है कि हनुमान जी ने आपको चुना?
सच्चाई बोलने का गुण है और निडरता के साथ सच्चाई को दावे के साथ रख करके और सबको सत्य से जोड़ने का गुण है। और ये अगर किसी भी इंसान के पास ये गुण आ जाए तो ईश्वरीय दिव्य कृपा को वो स्वतः ही पा जाता
आपका एक दावा है कि आप पर हनुमान जी की कृपा है जिसकी वजह से आप लोगों की समस्या का समाधान कर देते हैं, लेकिन आलोचक भी हैं आपके और बड़ी संख्या में है वो आलोचक। वो कहते हैं कि आप एक माइंड रीडर हैं, इससे ज्यादा कुछ नहीं।
है। <laughs> पहली बात तो ये दावा हमने कभी नहीं किया कि हम पर ही हनुमान जी की कृपा है, सब पर है सो हम पर है। और दूसरी बात, रही बात माइंड रीडर वाली, कांच में और मणि में बहुत अंतर होता है।
जी।
चमकदार दोनों होते हैं, पर जो मणि काम करती है वो कांच काम नहीं करता।
ये देश सेकुलर है, लेकिन आप hindu rashtra की जिद पे अड़े हैं और अपनी बात पे निडर होके क्यों खड़े हैं?
अगर हिंदुस्तान में रहने वाला hindu rashtra की जिद पर नहीं अड़ा तो वो हिंदुस्तानी है ही नहीं।
वो लगता है वेस्ट इंडीज का आदमी है। अगर हिंदुस्तान में रहकर हिंदुस्तानी व्यक्ति हिंद महासागर के सन्निकट रहने वाला ही hindu rashtra नहीं कहेगा तो क्या पाकिस्तान वाले कहेंगे? और रही हमारी बात, जिनको जो लगता हो लगने दो, हम अपनी बात से ना कभी झुकेंगे, ना कभी मुड़ेंगे, ना कभी रुकेंगे। भारत hindu rashtra था, है और फिर घोषित होकर रहेगा।
लेकिन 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 संविधान में सभी धर्मों को समान अधिकार मिला है, सेकुलर है हमारा देश, तो सिर्फ हिंदुओं के आधार पर देश कैसे हो सकता है?
पंथ निरपेक्ष राष्ट्र है, संविधान में 125 बार पत्रकार महोदय संशोधन लगभग हो चुका है, 126 बार hindu rashtra के लिए भी होना चाहिए।
ये असदुद्दीन ओवैसी आपको बहुत प्रेम करते हैं, बहुत प्यार करते हैं, सेम और वो इतना प्रेम करते हैं।
सेम टू you कह दीजिएगा।
और उन्होंने क्या कहा है मैं सुनाना चाहता हूं आपको। असदुद्दीन ओवैसी सांसद हैं ए I am I am के और आपको बहुत प्रेम करते हैं, वो क्या कहते हैं सुनिए जरा।
कैसे आप कह सकते हैं कि इस देश को ऐसा बना देंगे? कैसे बनाएंगे आप? तो आप अंबेडकर के संविधान को जला देंगे क्या?
तो
इन्होंने कहा कैसे आप कह सकते हैं, जैसे इनके लोग गजवाए हिंद कह सकते, वैसे हम भगवाई हिंद कह सकते।
लेकिन जब आप hindu rashtra की बात करते हैं तो इसको muslim विरोधी करार दे दिया जाता है।
ये एक साइकोलॉजी है, एक साइकोलॉजी ऐसे है कि किसी भी सनातनीय व्यक्ति को गिराने का बढ़िया उपाय यही है कि किसी पंथ और मजहब को सामने खड़ा कर दो ताकि वो अपने मिशन में सक्सेसफुल ना हो पावे, वो भारत में समानता की नीति ना स्थापित कर पावे, वो राम राज्य की नीति ना स्थापित करवा पावे और इस देश में एकता ना हो पावे, इस देश में धर्म का जो लड़ाई है, पंथ की जो लड़ाई है, वो ना मिट पावे।
साइकोलॉजी है। कैसे?
अगर ये मिट जाएगी तो राजनीतिक रोटियां नहीं सिकेंगी।
राजनीतिक रोटियां नहीं सिकेंगी, लेकिन आप एक शब्द यूज करते हैं ठटरी के, बहुत ज्यादा
बहुत प्यारा शब्द है। अब बुंदेलखंडी आदमी, अब तो लगभग भारत का प्रत्येक bageshwar dham से जुड़ा हुआ भक्त उस बात को जानता भी है, परिवार के लोग हमारे जानते हैं। ठटरी बरे शब्द का अर्थ है सत्य, यथार्थ, शाश्वत। एक दिन ठटरी सबकी बरनी है और उसकी ठटरी बर चुकी जो सनातन के खिलाफ
उसकी ठटरी भर चुकी जो सनातन के खिलाफ है।
खिलाफ है।
तो सनातन के खिलाफ आप किसको मानते हैं?
ठीक जिन लोगों का आपने नाम लिया,
आपके एक मित्र हैं शेख मुबारक, शेख मुबारक खान आपके मित्र हैं।
मुबारक खान। अच्छा, 500-600 मुसलमान परिवार हमारे शिष्य भी हैं।
ये भी हम आपको बता देते हैं। हर पंथ के लोग हमसे जुड़े हुए हैं और उनमें कोई दोष नहीं है। और अभी जहां हम कथा करके आए वहां मुसलमान ने तो फूल वर्षा करके हमारा स्वागत भी किया और hindu rashtra का भी स्वागत किया।
लेकिन तो यही तो परेशानी है आपसे कई लोगों को, आप क्रिश्चियन को hindu बना देते हैं, <laughs> मुसलमान को hindu बना देते हैं।
हम किसी को भी धर्म वापसी नहीं करवाते, हम सिर्फ उनको अपने पूर्वज याद करवाते हैं और hindu को hindu बताते हैं। किसी की धर्म, हम धर्म वापसी पर भरोसा नहीं करते हैं, कन्वर्जन पर हम भरोसा नहीं करते हैं, हम तो घर वापसी। अब भाई राम जी के शरण में विभीषण आया तो राम जी भगा देंगे क्या? भगाया क्या? आए तो राम जी ने गले, वो भी तो शत्रु का भाई था विभीषण, उन्होंने भी गले लगाया और हम भी प्यारे यही करते हैं, क्या गुनाह करते हैं।
शेख मुबारक बॉलीवुड बॉयकॉट के विषय पर, बुलडोजर पर, वो इस तरह के विवादित बयानों से वो कहते हैं मैं सहमत नहीं हूं।
उनके सहमत होने या ना होने से हमें कोई फर्क नहीं पड़ता।
मित्र हैं आपके पर।
मित्रता तो मोहब्बत तो मोहब्बत होती है, मोहब्बत रंग और धर्म और पंथ नहीं देखती। मोहब्बत तो चांद से भी हो जाती है जो कभी मिलने लायक नहीं होता है।
आपने एक बयान दिया, तुम अभी भी नहीं जागे तो तुम्हें भागना पड़ेगा, इसलिए निवेदन है कि सभी hindu एक हो जाओ और पत्थर फेंकने वालों के घर बुलडोजर चलवाओ।
बुलडोजर चलवाओ।
क्यों?
अगर कोई पत्थर फेंके तो क्या करें? स्वागत करें। हमने सिर्फ विनम्रतापूर्वक कहा आत्मरक्षा। हमारा यह बयान पूर्णतया अहिंसात्मक है, इसमें हिंसा को किंचित अहिंसात्मक है, इसमें हिंसा को किंचित मात्र भी जगह नहीं है।
बुलडोजर चलवाना अहिंसात्मक है।
हमने ये नहीं कहा है कि किसी का घर मिटाओ, हमने ये कहा है कि ना तुम पत्थर चलाओ ना हमसे बुलडोजर चलवाओ।
आज एक दौर है, आप कई लड़कियों की शादी कराते हैं जो कि बहुत नेक काम है, इसमें कोई इस, इसकी तारीफ भी मैं करना चाहता हूँ। आप कई बच्चियों की शादी कराते हैं, गरीब लड़कियों की शादी कराते हैं, लेकिन कभी आपको अपनी बहन की शादी के लिए दूसरों की मदद मांगनी पड़ी थी?
बहुत हमारे जीवन में, हाँ उन्होंने की, बहुत लोगों ने उस वक्त हमारी मदद की, उसमें शेख मुबारक एक ने बहुत अच्छी भूमिका निभाई।
तब शेख मुबारक ने आपकी मदद करी थी।
देखो हम आप सबको बताएं, यहाँ जो बैठे हैं, जो टीवी पर आर पार पर देखेंगे, हमने अपने जीवन काल में बहुत झंझट देखो। आपकी महंगी गाड़ी चलाने वाला अक्सर रिक्शे से घर जाता है, करोड़ों अरबों का बंगला बनाने वाला अक्सर बिना छत के सोता है, दुनिया को हंसाने वाला अक्सर अकेले में रोता है। ये व्यवस्था है इस प्रकृति की। हमने अपने जीवन में बहुत अभाव देखे, बहुत आंसू बहाए, बहुत संघर्ष, आज भी संघर्ष। लोगों को लगता है, लोग तारीफ करते रहे जिंदगी भर उस दीवार पर टंगी चित्र की, लेकिन उस जो चित्र जिस कील पर टंगा रहा उसका संघर्ष किसी ने नहीं देखा।
आज लोगों को चुभ रहे होंगे हम, आज लोगों को लग रहा होगा कि ये बंठन करके टीवी पर आकर प्रवचन ठोक रहा है, लेकिन उसके पीछे हमने कितने संघर्ष झेले और कितने झेल नहीं रहे। सनातन हमारे बाप की बाप होती है और हम सनातन अपने लिए नहीं कर रहे, सनातन से हमारा कोई निजी हित नहीं है। कन्या विवाह 125-50 करवाने के लिए कर्जा उठा उठा करके हम बेटियों का विवाह कर रहे हैं, उससे हमारा कोई निजी स्वार्थ नहीं है। चार साल से निःशुल्क भंडारा चलवा रहे हैं, इससे हमारा कोई निजी हित नहीं हो रहा है, ना आश्रम का हित हो रहा है, और हमारा तो आश्रम भी नहीं बन पा रहा है। और आगामी समय में आने वाली कथाओं की दक्षिणा से कैंसर हॉस्पिटल बनवा रहे हैं, वो भी मंत्र चिकित्सा करने वाली एक परंपरा का एक साधक, उससे भी हमारा कोई हित नहीं है।
लेकिन
हमारा सिर्फ संकल्प मानवता और प्रत्येक व्यक्ति को राम से जोड़ने का है।
लेकिन आपने बोला अब तो अब तो मुख्यमंत्री आते हैं, पूर्व मुख्यमंत्री आते हैं, congress आती है, bjp आती है, तो अब एक इमेज आती है कि अब तो बाबा सर्वे सर्वा हो गए हैं, अब इनके आगे कौन?
दयालु, हम आपको बहुत विनम्रतापूर्वक कहें, हम प्रभाव में पड़ने वालों में से नहीं। हमारे ऊपर पहले ही एक का प्रभाव पड़ चुका है, वो बजरंग बली का है। बाकी हम प्रभाव में बहुत ज़्यादा, प्रभाव के लोगों से बहुत ज़्यादा अपेक्षा नहीं रखते हैं और प्रभाव के लोगों से बहुत ज़्यादा हम मतलब भी नहीं रखते हैं। कोई आए तो स्वागत है, सब आते हैं।
आपने एक बात बोली कि अक्सर लोगों को हंसाने वाला <clears throat> अकेला बैठ के रोता है। मैं आपसे जानना चाहता हूं कि अकेले बैठ के आप क्या सोचते हैं जब रात को समय हो जाता है, जब आप अकेले होते हैं?
सनातन एक तो ऐसा कोई 24 घंटे में हमारे 3 या 4 घंटे हैं निजी, चाहे हम सो लें, चाहे हम जो कर लें, क्योंकि वहाँ हजारों लोग आते हैं, हमें लगने लगता कि अगर हम सोते रहेंगे तो बेचारे इन पर क्या बीतेगी।
जी,
अपेक्षाएं लेकर के लोग आते हैं, तो हमारे अकेले और एकांत में सिर्फ 2 3 4 घंटे जो होते हैं, 4 घंटे सनातन, लोगों का हित कैसे हो जाए।
तो अकेले क्या सोचते हैं बाबा? congress पार्टी के एक बड़े नेता हैं, पूर्व विदेश मंत्री हैं, सलमान खुर्शीद साहब, वो कहते हैं कि राम राज्य इज इक्वल टू निजाम मुस्तफ़ा, ये दोनों समान है, इसमें कोई फर्क नहीं है।
एक अरब अंठानवे करोड़ छप्पन लाख अंठावन हजार एक सौ दस साल पुराना धर्म है। इस प्राचीन, इससे भी ज्यादा प्राचीन है। ये तो एक हमने लगभग लगभग बताया है। अब कोई अपने आप से तौलता है, ये उसकी बेचारे की मजबूरी है। राम राज्य की अगर वो कल्पना कोई आपने नाम लिया है पवित्र मुंह से, हम वो लेना नहीं चाहेंगे।
जी जी,
तो अगर कोई राम राज्य को अपने उससे तौल रहा है, वो बेचारे की मजबूरी है, और तौलना भी चाहिए। बड़ों के सहारे से ही छोटे लोग अपनी इज्जत बचाते।
वो कहते हैं आप अंधविश्वास को बढ़ावा देते हैं, आप लोगों को अपने ऑरा में उलझा देते हैं और फिर उनका धर्म परिवर्तन करा देते हैं।
पहली बात तो हम धर्म परिवर्तन नहीं कराते, दूसरी बात हम कोई अंधविश्वास नहीं फैलाते हैं। इस देश में चादर चढ़ाना श्रद्धा है, इस देश में कैंडल जलाना श्रद्धा है, इस देश में वो हलीउल्लाह कह के एक व्यक्ति को पकड़कर 25 व्यक्ति में करंट लग जाना श्रद्धा है, लेकिन हनुमान चालीसा का उपाय बताना अंधविश्वास हो गया है। अद्भुत देश है ये ये मुंह लोग लाते कहां से? अद्भुत विचारधारा है लोगों की। हमने कभी ये नहीं कहा कि हम ईश्वर हैं, हमने कभी ये नहीं कहा कि हम चमत्कारी हैं। हम आज कहते हैं हमारे पास कुछ भी नहीं, हनुमान जी के पास सब कुछ, लेकिन इतना कहते हैं कि अगर आप कहते हो कि कुछ होता नहीं है तो गीला करके भेजेंगे। अगर कोई कहता है कि भगवान नहीं होते, ईश्वर की दिव्य शक्तियां नहीं होती हैं, हमने अनुभव किया है, चले आइए कभी bageshwar dham, welcome to you.
आरोप फिर लगता है दूसरी तरफ से कि अंधविश्वास को बढ़ावा देना है ये।
अंधविश्वास और विश्वास में एक बारीक लाइन,
बताइए, समझाइए जरा।
इस बारीक लाइन देखो, आप हनुमान जी को मानते हैं?
बिल्कुल मानते हैं,
क्या आप सनातनी हैं?
बिल्कुल
क्या आप दीपक जलाते हैं?
बिल्कुल जलाते हैं।
ये भी अंधविश्वास है।
तो आप कह रहे दीपक जलाना भी अंधविश्वास,
अगर हनुमान चालीसा पढ़ना अंधविश्वास किसी को लग रहा, हनुमान जी की अष्ट सिद्धियों का प्रचार करना अगर अंधविश्वास किसी को लग रहा, तो उसमें अमीश देवगन जी भी अंधविश्वासी हैं, क्योंकि वो भी हनुमान चालीसा पढ़ते हैं और दीपक जलाते हैं।
लेकिन अब आपको तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के चैलेंज दिए जा रहे हैं। पहले एक तीस लाख वाला चैलेंज था, अब एक करोड़ वाला चैलेंज हो रहा है। जैसे जैसे आपकी पॉपुलैरिटी बढ़ रही है, चैलेंज का प्राइस भी बढ़ता जा रहा है।
हाथी चले बाजार, ये चलता रहता है। हम कोई फरमाइशी प्रोग्राम है कि किसी ने फरमाइश की हो हम गाना बजा दें?
आपकी तरफ से ऐसी भावना चली जाती है कि आप बीमारों का इलाज कर देते हैं, तो फिर दूसरी तरफ से कहा जाता है कि अस्पताल बंद कर दीजिए, dhirendra shastri के पास ही चलिए सब लोग।
<laughs> ठीक उल्टी बातें लोग बोलते हैं। हनुमान चालीसा में है, नासे रोग हरे सब। अब हमारा इस चौपाई पर भरोसा है और किसी का है, और ये चौपाई अगर चमत्कार कर देती है, इसमें दोषी हम क्यों? तुलसीदास जी के ऊपर आरोप लगाइए। हमारे भगवान हनुमान जी भी बूटी पर भरोसा करते, लाय सजीवन लखन जी आए, भरोसा करते।
अगर ओवैसी जी आपके पास आए अर्जी लगवाने के लिए तो लगा देंगे, आना चाहिए, लगा देंगे।
आना चाहिए उनको, आना चाहिए। सद्बुद्धि सबको होनी चाहिए। हम तो कहते हैं कि आप खबर भेजो, जिन जिन को आना हो सबका स्वागत।
अच्छा, किस किस का आपने पर्चा, मतलब नेताओं में राहुल गांधी जी का पर्चा खोला कभी आपने?
किसी का पर्चा जो आता है उसकी अर्जी लगती है। हमारी कोई निजी आस्था से पर्चा नहीं बनता है, उनकी प्रेरणा से पर्चा बनता
तो ये पर्चे की कहानी क्या है?
कुछ भी नहीं, ये आदि कवि महर्षि वाल्मीकि जी के समय से चल रही परंपरा, लोगों ने अब जाना है। कभी अगर आज हमारे दादा गुरु जी होते तो लोग शायद ये प्रश्न भी नहीं कर पाते, क्योंकि उस जमाने में मीडिया नहीं थी। हमारे दादा गुरु तो अब समझो हमारे बाप के बाप हैं, वो हम, हम जब इतने खतरनाक हैं तो वो कितने नहीं होंगे।
लेकिन अब यहां पर कई लोग हैं जो अपने पर्चे खुलवाना चाहते हैं, स्टू-, जो, जो स्टूडियो के उस पार हैं, यानी कैमरा के थ्रू आपको देख रहे हैं, वो अपने पर्चा खुलवाना चाहते हैं, तो क्या कहना चाहते हैं?
बिल्कुल आना चाहिए, बिल्कुल खुलवाना चाहिए। यही कहना चाहेंगे, bageshwar dham प्रेम पूर्वक आओ। पर्चा तो एक बहाना है, असलियत में सबको हनुमान जी का बना।
सवा, सवाल, सवाल कोई पूछना चाहता है तो, अ, पूछे। जी जी जी
बाबा जी, मैं फरीदाबाद से रोहितास ताहिर। मेरा एक सवाल है, आप अभी अभी कह रहे थे कि जब आप एकांत में होते हैं तो ये सोचते हैं कि सबका भला कैसा हो। आप स्वयं बागेश्वर सरकार हैं, आप
dhirendra Krishna, I am not bageshwar dham sarkar, लोग जानते हैं,
हाँ, तो आप तो कुछ भी कर सकते हैं।
बिल्कुल नहीं कर सकते, प्रार्थना कर सकते,
कि आपने जो बात रखी धर्म निरपेक्ष के बारे में कि सिर्फ hindu, तो धर्म तो जो है मेरे ख्याल से hindu, muslim, सिख, ईसाई, उससे भी बड़ा शब्द है, उसको हम एक उस एक ही सूत्र में तो नहीं बांध के रख सकते।
मजहब में नहीं बांट सकते। पहली बात तो आपने हमारे, हमको बहुत कम सुना है, आप हमको बहुत सुनिएगा। hindu का मतलब कोई एक विशेष संप्रदाय नहीं, hindu का मतलब हिंसा को दमन करने पर जो भरोसा रखता है वो hindu है।
जी। चलिए अब, अ, एक, एक सवाल, अ, जवाब का एक और।
जो हिंसा के खिलाफ वो hindu, हिंसा जिसे पसंद ना हो वो hindu.
स्वामी जी, समाजवादी पार्टी के एक बड़े नेता हैं जो रामचरितमानस को लेकर भी क्या कुछ कह रहे हैं, हमने सुना है, और वो आपके बारे में कहते हैं, वो कहते हैं मैं ऐसे ढोंगी पाखंडियों के पास जाना पसंद नहीं करता। अभी कुछ धर्माचार्यों के ढोंग और पाखंड सामने आए हैं, एक एक, अ, एक से एक बड़े हत्यारे बैठे हैं, और वो ये भी कहते हैं कि आपको तुरंत गिरफ्तार कर लेना चाहिए।
अगर हमने इस देश में कानून है, इस देश में संविधान है, इस देश में नीति है, अगर हमने कोई गुनाह किया है तो गिरफ्तार कर लेना चाहिए, देर ना करें। लेकिन राजनेताओं की बातों पर हमारा कोई कमेंट्स नहीं रहता है, क्योंकि सिर्फ उनके कमेंट्स राजनीतिक रोटियों तक सीमित रहते हैं। इसलिए दो कौड़ी की राजनीति में हम करोड़ों के अध्यात्म को नहीं बहाएं।
अगला सवाल मेरा यह है कि क्योंकि देश में राजनीति की बात होती है और आपने 2024 का जिक्र किया था कि अब हम 2024 की तैयारी कर रहे हैं, क्या तैयारी कर रहे हैं 2024 की?
hindu rashtra की
पर 2024 में चुनाव भी है।
चुनाव से हमारा कोई लेना देना नहीं है, इधर तो नित्य चुनाव है,
अच्छा, एक बात बताइए, बागेश्वर, bageshwar dham में आप रहते हैं dhirendra shastri, आपको डर लगता है?
किसी के बाप से नहीं।
तो कभी डर नहीं लगता कि देखिए अब अब आपका
डरें किसके बाप से? हमने ना तो किसी के बाप के बैल छोड़े हैं, ना किसी के मकान पर कब्जा किया, ना हमने जमीनें छोड़ाई, ना किसी से दान लिया, तो किसके बाप से डरें? हम बांटने बैठे हैं तो सिर्फ हनुमान जी से डरते हैं, पाप से डरते हैं। हमारे द्वारा कोई ऐसा कृत्य ना हो जाए जिससे धर्म को नीचे देखना पड़े, इससे डर लगता है।
लेकिन एक विषय है जो कि बहुत महत्वपूर्ण है और ये विषय मेरे दिल के भी बड़ा करीब है और मैं इस पर सवाल आपसे पूछना चाहता हूं। रामचरितमानस को लेकर बहुत सारी बयानबाजी हुई, किसी ने उसको नफरत वाला ग्रंथ कहा, जिसने आपको भी जेल भेजने की बात कही उसने भी उसको नफरत वाला ग्रंथ कहा। मैं स्वामी प्रसाद मौर्य की बात कर रहा हूं, और एक बिहार के मंत्री उन्होंने भी कहा, और किसी ने इसको महिला विरोधी, किसी ने इसको दलित विरोधी कहा।
इस इस देश में ऐसे लोगों की बात करना ही पाप है।
क्या कहते हैं आप?
राम के देश में राम के विरोधी की बात करना सीधी सी बात है कि उसको बार-बार प्रोड्यूस करना है और बार-बार उसको आगे अप्रोच करना है। ऐसे व्यक्ति के बारे में ना तो सोचना चाहिए ना बात करनी चाहिए। हरिहर निंदा सुने जो काना, हो ही पाप गौ घात समाना। माता पिता भगवान शिव भगवान विष्णु की निंदा करने वाले व्यक्ति को सुनना और उसको देखना गो हत्या बराबर पाप।
आपने दावा किया था कि आपके खिलाफ विदेश से प्लानिंग हो रही है और आपके विरोधी विरोधियों की संख्या देश के उस पार बढ़ती जा रही है। आप पाकिस्तानियों की भी हिट लिस्ट पे हैं। क्या आपको लगता है कि आपकी सुरक्षा अब होनी चाहिए?
साधु संत के तुम रखवारे, असुर निकंदन राम। वैसे तो उन्होंने हमें सिक्योरिटी दे रखी है श्री हनुमान जी ने, लेकिन लौकिक व्यवहार में अगर किसी को गर्राट है तो उसके लिए अगर कोई व्यवस्था हो और है तो कोई दोष नहीं है या कोई बुराई नहीं। सबको डर, देखो इस देश में कल तक हम कथा कर रहे थे, दरबार लगा रहे थे, कभी बात नहीं उठी। जब से पुरजोर तरीके से कन्वर्जन को रोका तब से लोगों को जलन हुई, तब से नए नए प्लांटेड सड़ पूरी प्लांटेड लोगों का आना, प्लांटेड दरबार में चिल्लाना।
एक लॉबी आपके खिलाफ है
अभी कुछ दिन पहले एक प्लांटेड व्यक्ति का पोल खोला दरबार में ही, वो बीच दरबार में चिल्ला पड़ा। धाम पे भी प्लांटेड लोग आना, फिर ये छोटा सा एक छोटा सा विवाद बहुत बड़ा बना देना। ये सिर्फ और सिर्फ bageshwar dham के जो आ, सेवक हैं उनको गिराने का एक बहुत बड़ा षड्यंत्र चल रहा, क्योंकि जो करोड़ों रुपए धर्म परिवर्तन कराने में खर्च कर सकते हैं तो वो धीरेन्द्र कृष्ण के ऊपर क्यों नहीं कर सकते?
जी,
सच्चाई ये है, क्योंकि उन्हें डर है कि उनके मिशन को फेल हम कर रहे हैं।
मैं एक सवाल पूछता हूं, आप ईसाइयों के खिलाफ हैं, मुसलमानों के खिलाफ हैं, तो सारे सारी सब सारी घर वापसी तो वहीं से हो रही है।
बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। फिर वही बात, धर्म परिवर्तन वो कराएं, हम तो घर वापसी करवा रहे हैं।
चलिए अगला राउंड और ये आखिरी राउंड भी है, और इस राउंड में मैं आपको कुछ तस्वीरें दिखाऊंगा और आपकी प्रतिक्रिया उस पर लूंगा।
वाह,
इस राउंड की शुरुआत करते हैं और पहली तो तस्वीर आ रही है, आपका वाकई दिल खुश हो जाएगा और आप अपनी गद्दी से भी खड़े हो जाएंगे। जो तस्वीर मैं दिखाने जा रहा हूं, वाकई मैं कह रहा हूं जी, ये तस्वीर आप देख सकते हैं स्क्रीन के पीछे,
अगर ऐसी कोई बात है तो हम खड़े भी हो जाएं। वाह वाह, जय हो गुरुदेव, पूज्य गुरुदेव भगवान है ये हमारे, उन्हीं की कृपा है।
जगत गुरु रामभद्राचार्य जी।
जय हो गुरुदेव भगवान की। हाँ,
तो क्या कहना चाहते हैं आप गुरु जी के बारे में अपने?
बस जो पूछते थे आज तक की चमत्कार क्या है, ये है। जिनके नेत्र नहीं है, अनेकों ग्रंथों की जिन्होंने रचना की हो, अनेक भाषाओं का जिनको ज्ञान हो, राम मंदिर का मुद्दा जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट में जाकर के रखा हो और साक्ष्य प्रस्तुत किए हों, और साक्ष्य प्रस्तुतिकरण से जिसने, जिन महापुरुष ने जज को भी चौंका दिया हो, इस देश में इससे बड़ा चमत्कार और क्या हो सकता।
तो आप कह रहे हैं ये है चमत्कार
ये भारत के जो लोग हमसे अब तक पूछते थे कि चमत्कार क्या है, उनको हमारे पास आने के पहले हमारे गुरुजी के बारे में समझ लेना चाहिए।
जी।
पूज्य जगत गुरु भगवान तुलसी पीठ वाले।
अगली तस्वीर जो है देखते हैं कौन सी आ रही है, मुझे भी नहीं पता है। राहुल गांधी जी की है। क्या कहना चाहते हैं?
No comments.
No comment.
राजनेता और राजनीति पर हमारा कोई कमेंट।
पर यह भी काफी आजकल धर्म के बारे में।